हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे maths RS aggarwal chapter 1 integer का एक्सरसाइज 1A का क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन में आपको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई क्या करना है? Minus thirteen minus minus twenty seven plus minus twenty five minus minus forty को। तो यहाँ पे मैंने रूल्स पहले से मेंशन कर दिए हैं ताकि इसको सॉल्व करने में आपको किसी भी तरीके का कन्फ्यूजन या प्रॉब्लम ना हो। अब आ जाते हैं, इसको हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमें यहाँ पे बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें बॉडमास का रूल अप्लाई करना है यहाँ पे, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत छोटा सा है इसलिए सारे रूल्स तो हम यहाँ पे अप्लाई नहीं करेंगे। बट हाँ, ध्यान में आपको ये रखना है कि जब भी ब्रैकेट हो तो पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करना है, फिर आपको एडिशन करना है, फिर आपको सब्ट्रैक्शन करना है। क्योंकि इस क्वेश्चन में सिर्फ ब्रैकेट एडिशन और सब्ट्रैक्शन का जिक्र हुआ है, इसलिए हम सिर्फ अभी ब्रैकेट एडिशन और सब्ट्रैक्शन पर ही फोकस कर रहे हैं बॉडमास के। अब आ जाते हैं इसको सॉल्व करने के ऊपर। तो देखिए कैसे होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्रैकेट मैंने पहले ही बताया कि आपको ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्रैकेट वाला दो पोर्शन है, एक ये वाला पोर्शन है ब्रैकेट में और एक ये वाला पोर्शन है, बीच में आपका एडिशन का साइन है। तो उसको आप वैसे ही छोड़ दो, आपको बस ब्रैकेट को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे माइनस थर्टीन माइनस माइनस क्या होता है, माइनस माइनस आपका प्लस होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा प्लस ट्वेंटी सेवन। क्लियर। फिर यहाँ पे ब्रैकेट में इसको रहने देते हैं अभी के लिए, फिर प्लस का साइन, फिर क्या है minus twenty five minus minus कितना प्लस फोर्टी। क्लियर, ये आपका हो गया minus twenty five plus forty. अब आ जाते हैं फर्दर ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो अब देखिए माइनस और प्लस कितना होता है, माइनस प्लस होता है हमारा माइनस। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, ट्वेंटी सेवन और थर्टीन को सब्ट्रैक्ट करना है एक दूसरे से। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम थर्टीन और ट्वेंटी सेवन को जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा आंसर, फोर्टीन आ जाएगा। इसी तरीके से प्लस का साइन यहाँ पे दे देंगे। अभी क्योंकि हमारा सिर्फ एक डिजिट है इसलिए हमको ब्रैकेट का साइन देने का कोई ज़रूरत है नहीं। फिर आते हैं नेक्स्ट वाले पे। नेक्स्ट ब्रैकेट में क्या है, minus twenty five plus forty. तो माइनस प्लस कितना होता है, माइनस ही होता है, और हमको यहाँ पे भी माइनस करना है। तो यहाँ पे हम प्लस का साइन दे दिया, अब अंदर वाले को माइनस कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। अब देखो क्लियर है ना, यहाँ पे सिर्फ आपको ऐड कर देना है। तो फोर्टीन प्लस फिफ्टीन कितना हो गया, फोर्टीन प्लस फिफ्टीन आपका ट्वेंटी नाइन हो गया, और यही आपका आंसर हो गया फाइनल। इसी तरीके से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे इंटीजर्स में, एक्सरसाइज वन ए में आई गेस इस तरीके के तीन चार क्वेश्चंस और होंगे, तो आपको उनको भी इसी तरीके से बिल्कुल सेम तरीके से सॉल्व करना है। वो देखने में थोड़ा टफ लग रहा है बट ये काफ़ी ईजी है अगर आप इसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो तो। और एक चीज़ हमेशा याद रखना, जब भी आप सिंप्लीफाई करो हमेशा एक इक्वल्स टू का साइन दे दिया करो, ताकि वो एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करता है आपके आंसर्स पे। क्लियर। अब आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है दोबारा से वीडियो को प्ले करो, दोबारा से समझने की कोशिश करो, फिर आई डोंट थिंक कि कोई डाउट होगा। फिर भी अगर कुछ समझने में दिक्कत है तो आप कमेंट में मेंशन कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर नाइन के साथ डील करेंगे।